Hey guys what's up. So आज हम करेंगे Navratri special photo editing, वो भी lightroom mobile में। एंड ये काफ़ी काम आने वाला है गाइस, अगर आप फॉरेस्ट में जाते हो शूट करने, ये कलर ग्रेडिंग आपको बहुत फ़ायदेमंद रहने वाली है, तो कुछ भी मिस मत करना। सो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ एंड देखते हैं।
ऑलराइट सो गाइस, आपको सबसे पहले अपनी फ़ोटो ओपन कर लेनी है। तो यहाँ पे जाना है सबसे पहले लाइट्स में, हाईलाइट को थोड़ा कम कर देना है, शेडोज़ को बढ़ा देना है आपको, एंड ब्लैक्स को कर देना है कम, जिसके वजह से गाइस आपको प्रॉपर अच्छे से डार्कनेस एंड डिटेल्स मिल जाएगी। तो ये डन कर देना है आपको। एंड नेक्स्ट जाना है आपको कलर्स में। कलर्स में जाके आपको गाइस थोड़ा सा टेम्परेचर अपना बढ़ा देना है फ़ोटो के हिसाब से, एंड वाइब्रेंस थोड़ा सा बढ़ा देना है। तो ये होने के बाद गाइस आपको कलर मिक्स में जाना है। यहाँ पे जाके आपको कर देना है सबसे पहले ग्रीन एंड येलो कम। तो देख सकते हो ऑलरेडी बैक साइड का डार्क हो चुका है। अभी जाना है यहाँ पे आपको ऑरेंज में एंड ल्यूमिनेंस बढ़ा देना है, जिसकी वजह से क्या होगा, आप गोरे हो जाओगे। तो ये होने के बाद डन कर देना है। ये होने के बाद गाइस आपको जाना है, नेक्स्ट जाना है आपको इफेक्ट्स में, एंड यहाँ से थोड़ा सा क्लियरिटी आपको बढ़ा देनी है एंड विग्नेट कर देना है थोड़ा सा माइनस। तो देख सकते हो यहाँ पे माइनस तो हो नहीं रहा भाई, क्या हो गया। तो चलो ये तो काम नहीं कर रहा है, क्या हुआ पता नहीं, इसे तो छोड़ो, इसे डिटेल्स में जाना है, वो बाद में देख लेंगे विग्नेट का। तो यहाँ पे शार्पनेस आपको बढ़ा देनी है, जिसके वजह से शार्पनेस में बढ़ाओगे तो आपकी इसमें चमक आ जाएगी, आप चमक जाओगे। सो ये होने के बाद गाइस आपको क्या करना है, मास्किंग में जाना है, या जाके आपको प्लस कर देना है, लीनियर ग्रेडियंट लेना है, यहाँ से ऊपर ड्रैग कर देना है ऐसा सिंपली। एंड ये होने के बाद गाइस आपको क्या कर देना है, लाइट में जाके इसके लाइट्स कम कर देने हैं, जिसकी वजह से हमें डार्क और टोन मिल जाएगा। फिर से राइट कर देना है, फिर से प्लस में जाना है, फिर से linear gradient and left side से मैं ड्रैग करूँगा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा मुझे डन कर देना है। सो इतना होने के बाद गाइस देख सकते हो फोटो हमारे डार्क हो चुके हैं काफ़ी बेहतर तरीके से। तो अभी क्या करना है गाइस, फिर से मास्क में जाना है, यहाँ जाके आपको जाना है फिर से प्लस में, रेडियल ग्रेडियंट चूज़ करना है इस बार आपको, एंड ये ऊपर से आपको ड्रैग कर लेना है इतना, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। ये होने के बाद गाइस आप देख सकते हो यहाँ से हमें लाइट्स में चेंजेस करने को मिल जाएगा। सो ये होने के बाद देख सकते हो वाइट्स में थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, है ना। कलर में जाना है, टेम्परेचर आपको अप कर देना है। टेम्परेचर अप करोगे एंड थोड़ा सा सैचुरेशन बढ़ाओगे तो देख सकते हो अपने आप टोन आ जाएगा आपका सनलाइट का, थोड़ा सा ऊपर करके।
डन कर देना है गाइस इसको। इसका जो है टेम्परेचर वो प्रॉपरली सेट करके डन कर देना है। तो होप गाइस ये प्रॉपर हो चुकी है हमारी, आपको भी काफ़ी अच्छी लग रही होगी, मुझे भी काफ़ी अच्छी लग रही है। तो टेम्परेचर में आप थोड़ा बहुत छेड़खानी कर सकते हो, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत खेलने का इससे। सो कलर्स में जाके आपको थोड़ा सा मैं सैचुरेशन कर दूंगा स्किन का कम, और ये कर दूंगा डन में। तो उसके बाद जा, जाना है आपको ग्रेडिंग में। ग्रेडिंग में जाके आपको जो हमारा टोन है उसको थोड़ा सा मैं चूज़ करूँगा कौन सा बेटर लगता है। तो ये देख सकते हो, ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है वैसे। हाँ, ल्यूमिनेंस थोड़ा सा मैं माइनस करूँगा, है ना, और ब्लेंडिंग करूँगा मैं चेंज, थोड़ा सा स्किन पे नहीं आना चाहिए इसलिए, एंड बैलेंस कर दूँगा मैं इसको। तो देख सकते हो गाइस, I hope ये काफ़ी कुछ तरीके से रेडी हो चुकी है हमारी फो, फ़ोटो। तो अभी थोड़ा सा मैं एक्सपोजर बढ़ाऊँगा जिसकी वजह से मेरी स्किन ब्राइट हो जाएगी। वैसे भी निकिता काफ़ी ब्राइट दिख रहे हैं मेरे से <laughs> वो ऐसा कुछ नहीं है, वो सब मैं कर लूँगा। तो ये होने के बाद गाइस आपको जाना है कर्व में। कर्व में जाने के बाद हल्का सा फेड लुक ऐड कर देना है, जिसके वजह से काफ़ी बढ़िया टोन आ जाएगा हमारा एंड काफ़ी अच्छा फील आ जाएगा। सो, ये होने के बाद गाइस देख सकते हो हमारी फ़ोटो काफ़ी बेहतरीन रेडी हो चुकी है। तो अभी क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप हमारी रहती है स्किन रिटचिंग की, एंड कुछ पार्टिकल्स हम यहाँ पे ऐड करेंगे जिसके वजह से काफ़ी और अच्छी डिटेल्स आ जाएगी। तो वो सब मैं यहाँ पे नहीं कर सकता क्योंकि स्टोरेज फुल हो चुका है <laughs> तो ये अलग बात है। तो ये यहाँ यहाँ पे नहीं कर सकता, मैं करूँगा फ़ोटोशॉप में एडिट।
ओके गाइस, तो फ़ोटोशॉप ओपन होने के बाद आपको जाना है मिक्स ब्रश टूल में। यहाँ पे आपको स्क्रीन रिटच कर देना है फटाफट, जैसे कि मैं कर रहा हूँ आपको भी सेम स्टेप फॉलो कर देनी है। एंड ऊपर देख सकते हो मैंने कुछ सेटिंग्स भी की है, वो आपको फॉलो कर लेना है। सो फटाफट स्क्रीन रिटच कर लेते हैं। ओके गाइस, तो ये होने के बाद मैं कुछ डॉज बर्न्स करूँगा यहाँ पे, जिसकी वजह से स्किन में हाईलाइट्स आ जाएंगे एंड काफ़ी अच्छे से मैं मेरे स्किन वगैरह बॉडी शाइन करेगी, जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है करना। सो वो भी कर लेता हूँ मैं फटाफट। ये होने के बाद आपको पार्टिकल्स ऐड कर देने हैं, जो मैंने पी एन जी यूज़ किए है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना एंड प्रॉपरली इसे ऐड कर लेना है, जिसके वजह से आपको काफ़ी अच्छा इफेक्ट मिल जाएगा एंड काफ़ी डिटेल्स भी दिखेगी आपके फ़ोटो में, लाइक डस्ट वगैरह शाइनिंग, तो वो बहुत अच्छा लगता है एंड काफ़ी अट्रैक्ट करते हैं लोगों को एंड काफ़ी अच्छे दिखते हैं फ़ोटो उसकी वजह से। तो मैं यहाँ पे ऐड कर लिया है। सो यहाँ पे कलर डॉज आपको ब्लेंडिंग कर देना है, जिसकी वजह से आपकी फ़ोटो भी काफ़ी अच्छी लगेगी एंड काफ़ी शार्पनेस भी आ जाएगी।
सो यहाँ पे फाइनल में फोर बाय फाइव में क्रॉप कर लूँगा अपनी फ़ोटो को एंड पोस्ट कर दूँगा इंस्टाग्राम पे। सो ये हमारी फ़ोटो रेडी हो चुकी है।
Alright so guys, I hope आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। ये टोन आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, ये आपके बहुत काम आने वाला है। तो सेव करके रखो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही, तब तक के लिए कुछ क्रिएटिव करते रहो।